नमस्कार, मेरा नाम है नील, Drishti IAS के एडिटोरियल एनालिसिस में आज आपका फिर से स्वागत है। आज का संपादकीय फ्रॉम missiles to meals, यानी निर्भरता, आत्मनिर्भरता जो है वो हथियारों से लेकर आपके जो प्लेट में खाना आता है वहां तक होनी चाहिए। किस स्तर पर? व्यक्ति के स्तर पर बात नहीं हो रही है, बात हो रही है देशों के स्तर पर। इससे पहले कि आगे बढ़ें, बता दें Indian Express से लिया गया है संपादकीय, लिखा है अशोक गुलाटी साहब और आयुषी खुराना साहिबा द्वारा। दोनों खेती के विषयों पर लिखते रहे हैं। गुलाटी साहब तो हमेशा से ही Indian Express में रेगुलर कॉलम्स लिखते हैं, हमने कई बार पहले भी जिक्र किया है। एक बार कंटेक्स्ट जान लेते हैं क्या है। ब्रॉड आउटलुक, ब्रॉड आउटलुक है कि रूस यूक्रेन विवाद में एक बार ये बात फिर से खुलकर सामने आई है कि देशों का आत्मनिर्भर होना कितना आवश्यक है। तो इस आत्मनिर्भरता की बात आमतौर पर डिफेंस सेक्टर के लिए कही जाती रही है। शुरुआत में संपादक, जो दोनों संपादक हैं, ये लिखते भी हैं कि ये बात आमतौर पर डिफेंस के परिप्रेक्ष्य में बार-बार दोहराई जाती है, लेकिन बहुत ज़रूरी है कि, कि ये ध्यान रखा जाए कि आत्मनिर्भरता की शुरुआत लोगों के या नागरिकों के घर में जो खाना पहुंच रहा है वहां से होती है, और वहीं से होकर जो पूरा सर्किल है उसमें जितना महत्वपूर्ण डिफेंस है उतना ही महत्वपूर्ण आपके घर में आने वाला भोजन है। तो यही पूरा सर्किल जब पूरा होता है तो देश सही मायनों में संप्रभु रह सकता है, इसकी शुरुआत होती है। उसके बाद इस बात का भी जिक्र है कि आत्मनिर्भर होने का अर्थ क्या होता है। तो इस बात को आप ये यूं मान के चलिए कि कई बार आत्मनिर्भरता के अर्थ लगाए जाते हैं कि हम जो जो इस्तेमाल करते हैं वो सब कुछ हम खुद बना सकें। क्या आत्मनिर्भरता का ये मतलब होता है? संपादकीय इसका जवाब देता है कि ये मतलब नहीं होता है। अगर ये मतलब नहीं होता है तो क्या मतलब होता है, इसका जिक्र भी ये संपादकीय आगे डिस्कस करेगा। संपादकीय बात करेगा कि तुलनात्मक रूप से जिन प्रोडक्ट्स को आप बेहतर प्रोड्यूस करते हैं एक देश के तौर पर, उस पर कैसे ध्यान देना है, किन प्रोडक्ट्स पे कम ध्यान देना है, और उस प्रकार से आत्मनिर्भरता पर आगे बढ़ना है। फिर एक बहुत महत्वपूर्ण बिंदु जिस पर बाकी का संपादकीय टिका हुआ है कि हमें रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर, किस क्षेत्र में, डिफेंस क्षेत्र में तो बात होती ही है कि आप बहुत अच्छी बात है जगुआर खरीद रहे हैं, राफेल खरीद रहे हैं फ्रांस से, लेकिन आप यहाँ पर क्या तकनीक डेवलप कर रहे हैं, आपकी अपनी तकनीक क्या है, वो बहुत महत्वपूर्ण साबित होती है ये तय करने में कि आप एक डिफेंस पावर के रूप में कितने आत्मनिर्भर हैं। उसी प्रकार से खेती में जब आत्मनिर्भरता की बात होती है तो वहां पर भी रिसर्च एंड डेवलपमेंट की बात होनी चाहिए, उससे ज्यादा होनी चाहिए जितनी अभी होती है। आप पूछेंगे अभी कितनी होती है, तो ध्यान दीजिए जरा इस इमेज पर।
अगर आपको ग्राफ जितना भी दिख रहा है तो इस ग्राफ में वो तमाम खर्चे हैं जो भारत एक अर्थव्यवस्था के तौर पर अपने एग्रीकल्चरल सेक्टर में करता है। उस खर्चा का एक सबसे बड़ा हिस्सा अगर आपको ये दिख रहा है तो आप जान लीजिए कि वो खर्चा है फूड सब्सिडी का। उसके बाद जो दूसरे सबसे बड़े खर्चे हैं, फसल बीमा योजना का है या फिर मनरेगा का है। तो आप पूछेंगे बात तो आर एन डी की हो रही थी, रिसर्च एंड डेवलपमेंट की हो रही थी। मात्र इस पूरे खर्चे में से इतना खर्चा जो एक छोटा सा लाल गोला शून्य की तरह बना हुआ आपको दिख रहा है, लगभग शून्य जितना ही खर्चा, दशमलव छह प्रतिशत खर्चा हमारे टोटल एग्रीकल्चरल बजट का हम रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे करते हैं। कितना करना चाहिए? कम से कम एक प्रतिशत करना चाहिए। इन सब बातों का जिक्र फिर संपादकीय वहां से शुरू करता है। उसके बाद इकोनॉमिक सर्वे ने इस बारे में क्या कहा है कि अलग-अलग तरह के जो हम खर्चे करते हैं उनका क्या बेनिफिट होता है, किस तरह के खर्चे का बेनिफिट अंततः ज्यादा होता है, किसका बेनिफिट कम होता है, इसका भी हम जिक्र करेंगे। उसके बाद इसमें प्राइवेट सेक्टर क्या रोल निभा सकता है, हम उसका जिक्र करेंगे और फिर हम एक कंक्लूजन पर पहुंचेंगे, एक उपसंहार पर पहुंचेंगे, जहां पर आगे की राह भी सुझाई गई है। बिंदुवार चर्चा शुरू करते हैं। तो हाल में जब रूस यूक्रेन विवाद शुरू हुआ, रूस ने हमला किया यूक्रेन पर, तो प्रधानमंत्री मोदी साहब ने फिर से बात दोहराई कि भारत को डिफेंस में आत्मनिर्भर होने की आवश्यकता है। ये बात क्यों दोहराई गई? केवल डिफेंस की ही बात नहीं है, जैसे कि वीजा और मास्टर कार्ड ने कह दिया रशिया को कि हम आपके यहाँ अपनी सर्विसेज बंद कर रहे हैं। इस तरह से कई ऑनलाइन दूसरी कंपनीज ने भी कह दिया कि हम रूस को अपनी सर्विसेज नहीं देंगे। बैंकिंग प्लेटफॉर्म स्विफ्ट, जिस पर कि यूरोपीय यूरोपीय देशों का मुख्य आधिपत्य है, उन्होंने भी कह दिया कि हम रूस को अपने सिस्टम से बाहर करते हैं। तो इसने कई देशों के मन में ये बात जगाई कि दुनिया कितनी निर्भर है, दुनिया के अलग-अलग देश कितने निर्भर हैं कुछ, कुछ एक देशों की तकनीकों पर। तो इससे फिर वो बात उभरी कि सेल्फ रिलायंस जो है, Atmanirbharta जो है वो बहुत जरूरी है और डिफेंस के क्षेत्र में तो है ही। हम देख रहे हैं यूक्रेन जो कि डिफेंस के मामले में फिर भी एक ठीक-ठाक अग्रणी देश है, उसको भी बार-बार रोज मांगना पड़ रहा है कि अमेरिका से हथियार दे दो, इसराइल से हथियार दे दो। अमेरिका कुछ हथियार दे रहा है अपनी शर्तों पर, इसराइल कभी-कभी इंकार कर दे रहा है। तो ये हाँ और ना के इंतजार में हर देश को ये बात तो चुभी रही है कि उसको अपना डिग्री ऑफ सेल्फ रिलायंस बढ़ाना पड़ेगा। उसके बाद निर्मला सीतारमन साहिबा ने भी इस बात को पॉइंट आउट किया कि यूपीए के 10 सालों के कार्यकाल के दौरान बहुत कम या ना के बराबर डिफेंस इक्विपमेंट खरीदे गए, लेकिन यहाँ भी बात खरीद की ही हुई, सेल्फ रिलायंस की कम हुई।
तो ऐसे में संपादकीय क्या कहता है कि अमृतकाल, अमृतकाल यानी बजट में जब कहा गया कि ये अमृत महोत्सव जो हम मना रहे हैं तो हम मान के चलें कि अगले 25 साल जो हैं वो अमृतकाल की शुरुआत है। अगले 25 सालों में भारत का मुस्तकबिल, भारत का भविष्य जो है वो रचा जाएगा नए सिरे से। उस अमृतकाल में किस बात को ध्यान रखना है कि हम सेल्फ रिलायंट हो सकें, ना सिर्फ अपनी मिसाइल्स में बल्कि मील्स में भी। मील्स यानी हमारे घरों में आने वाला भोजन, हमारी थाली तक पहुंचने वाला भोजन। तो हमारी सीमा से लेकर हमारी थाली तक हमें अपने सेल्फ रिलायंस को बढ़ाना है। ये बात कोई नई बात नहीं है। हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री ने भी जय जवान जय किसान का नारा दिया था। उसमें इस बात की को तरजीह दी गई थी कि सीमा पर खड़ा जवान और खेतों में खड़ा खड़ा किसान, ये दोनों बहुत महत्वपूर्ण हैं किसी भी देश की संप्रभुता के लिए। बाद में एक दूसरे प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी साहब ने कहा था, एक एक बात जोड़ दी थी इसमें कि जय विज्ञान, विज्ञान भी बहुत महत्वपूर्ण है। जब आप जय जवान जय किसान में जय विज्ञान जोड़ते हैं तो रिसर्च एंड डेवलपमेंट की बात अपने आप सामने आ जाती है, टेक्नोलॉजी ट्रांसफर की बात अपने आप सामने आ जाती है। उसका डिफेंस के लिए क्या ज़रूरत है उस पर हम कभी और चर्चा करेंगे, पहले भी हमने कई बार चर्चा की है, बट आज का जिक्र विज्ञान की जय किसान के परिप्रेक्ष्य में, किसान के कंटेक्स्ट में, इस पर ये सारी चर्चा रहेगी। फिर बात उसकी जिसकी हमने चर्चा की थी कि भाई इस Atmanirbharta, Atmanirbharta का बा, की बात हमने कई बार सुनी, इसका अर्थ क्या होता है? Atmanirbharta का अर्थ ये नहीं होता कि आप सब कुछ अपने घर में ही उगाएंगे, चाहे उसकी कितनी भी कीमत चुकानी पड़े। नहीं नहीं, उसका अर्थ होता है कि आप उन कमोडिटीज में, उन सभी सामानों में जिसमें आपके पास एक कंपैरेटिव एडवांटेज है, तुलनात्मक रूप से आप फायदे की स्थिति में हैं, एक बेहतर स्थिति में हैं, उन पर ध्यान केंद्रित कीजिए, उनको एक्सपोर्ट कीजिए, उनको दुनिया भर के देशों में निर्यात कीजिए। और उन कुछ गिनी चुनी चीज़ों में जो तमाम कारणों की वजह से, वो प्राकृतिक कारण भी हो सकते हैं, जैसे आप चाहकर भी तेल का निर्यात नहीं कर सकते, या कुछ दूसरे ऐतिहासिक और तकनीकी कारण हो सकते हैं कि कुछ उन्नत टेक्नोलॉजीज में हम पीछे हों, तो कुछ चीज़ों में जिनमें आप आगे हैं या बराबरी की स्थिति पे हैं या बेहतर स्थिति पे हैं, उन पर ध्यान केंद्रित कीजिए, दुनिया के देशों में उसका निर्यात बढ़ाइए। जिन चीज़ों पर आप थोड़े से पीछे हैं वहां पर उन चीज़ों का आयात कीजिए जहां पर आपके पास कंपैरेटिव एडवांटेज नहीं है। और ये ईदर और की सिचुएशन नहीं है, ये बाइनरी नहीं है कि आपको कोई एक चीज़ चुन लेनी है। कंपनी को, देश को किस बात पर ध्यान देना है कि उसको किस किन चीज़ों में महारत हासिल है और अपना लक्ष्य तय करना है कि किन चीज़ों में महारत हासिल करनी है। इन दोनों लक्ष्यों को लेकर आत्म आत्मनिर्भर बनने की ओर बढ़ना है।
तो उसके बाद तीसरी बात, हमने Atmanirbharta की दो बातें तो देख ली कि कंपैरेटिव एडवांटेज जिनमें मिला हुआ है या जिनमें मिल सकता है उन चीज़ों पर काम करना है, उनको निर्यात करना है। जिसमें कंपैरेटिव एडवांटेज नहीं है किसी भी कारण से, उन चीज़ों का आयात करना है, उसमें भी जहां तक हो सके तकनीकी दक्षता खुद प्राप्त करनी है। ये दो बातें हो गई। तीसरी बात यह है कि Atmanirbharta में कई बार देश की अर्थव्यवस्थाएं प्रोटेक्टिव हो जाती हैं। जैसे कि माना जाता है लाइसेंस राज के दौर में तमाम विदेशी कंपनियों को भारत से बाहर रखा गया, इस बात को भी कहकर, और दूसरे कारण भी थे, बट इस बात को भी कहकर कि वो सारी कंपनियां अगर भारत में आ जाएंगी तो भारत की कंपनियां उनका सामना नहीं कर पाएंगी। बट इसका रिजल्ट आमतौर पर अर्थव्यवस्थाएं पाती हैं अच्छा नहीं होता है, कंपटीशन होना चाहिए। तो ये भी एक पक्ष है कि कुछ एक सेक्टर ऐसे हो सकते हैं जहां पर आपको अपनी कंपनियों को वो सुरक्षा देनी पड़ेगी कुछ समय के लिए, तय समय के लिए, कि आपकी कंपनी ग्रो कर सकें, टेक्नोलॉजी और मार्केट को कैप्चर कर सकें, तब जब तक कि वो कंपटीशन के लिए तैयार हैं। बट वो तय समय सीमा होनी चाहिए और कुछ एक सेक्टर्स में से ही होनी चाहिए। बाकी के सेक्टर्स को आपको हाई टैरिफ वॉल्स के पीछे रक्षा नहीं देनी चाहिए। उससे ना तो आपके पास ग्लोबल क्षेत्र की कंपनियां तैयार होंगी, ना ही आपके देश में ग्लोबल स्तर की तकनीकें आएंगी, क्योंकि जब उनका काम ही हाई टैरिफ वॉल बट बहुत ज़्यादा टैक्स के पीछे बचकर छिपकर चल जाएगा, तो वो क्यों ऐसी उद्यमशीलता दिखाएंगी कि वो दुनिया की बड़ी-बड़ी कंपनियों से, उन्नत कंपनियों से प्रतिस्पर्धा कर सकें। तो इन तीनों बातों का ध्यान रखना है, इन तीनों बातों को अपनी Atmanirbharta की परिभाषा में हमें नोट कर लेना है। उसके बाद किसी भी देश को कंपैरेटिव एडवांटेज कैसे मिलती है, हम अलग-अलग सेक्टर्स की बात कर सकते हैं, लेकिन यहाँ हम फोकस कर रहे हैं खेती के विषय में। तो खेती में वो कंपैरेटिव एडवांटेज कैसे मिलती है या मिल सकती है, इसी पर आगे की अब हम बात करेंगे। तो जहां तक खेती की बात है, कोई भी देश, और हम बात खेती की कर रहे हैं, आप सुनने के दौरान कुछ भी सुन सकते हैं, आप हथियार भी सुन सकते हैं, आप कंप्यूटर भी सुन सकते हैं, आप तकनीक का क्षेत्र भी सुन सकते हैं। हर जगह कंपैरेटिव एडवांटेज, तुलनात्मक रूप से सक्षम होने की शर्तें कमोबेश यही हैं। देखें क्या शर्तें हैं कि कोई भी देश अपने उस फील्ड में, अगर खेती की बात हो रही है तो खेती के फील्ड में रिसर्च एंड डेवलपमेंट को लेकर कितना संजीदा है, उसमें कितनी फंडिंग, कितना इन्वेस्टमेंट कर रहा है, इस बात पर यह बात तय होती है कि कंपैरेटिव एडवांटेज कैसे मिलेगी। तो फिर से दोहराएं तो हमने तीन बातें देखी Atmanirbharta की, उसमें एक महत्वपूर्ण पहले पहलू था कंपैरेटिव एडवांटेज, तुलनात्मक रूप से दक्ष होना। उस तुलनात्मक दक्षता को पाने के क्या तरीके हैं, तो उसका पहला चीज है कि आपको रिसर्च एंड डेवलपमेंट में इन्वेस्ट करना होगा, उस पर ध्यान देना होगा। इसके अलावा बातें क्या हैं, लैब टू लैंड, आपकी तकनीकें जो हैं वो वो केवल साइंटिस्ट के पास या रिसर्च पेपर्स में महदूद होकर ना रह जाएं, लिमिट होकर ना रह जाएं, बल्कि वो रिसर्च पेपर से निकलकर खेतों तक जा सकें। इसका भी आपको ध्यान रखना होगा। अगर कोई बेटर क्रॉप का बीज आया है, कोई बेटर फर्टिलाइजर खोजा गया है, कोई बेटर पेस्टिसाइड खोजा गया है, तो त्वरित रूप से उसको खेतों में चेक किया जा सके। अगर वो सफल हैं तो उसको देश में जल्दी से जल्दी फैलाया जा सके। इन बातों पर भी ध्यान देना होगा। दूसरा, दो बातें हमने कर ली। तीसरी बात क्या है कि आपको इन्वेस्टमेंट करने होंगे कई चीजों में। उदाहरण के तौर पर सबसे महत्वपूर्ण चीजें होते हैं सिंचाइयों के साधन। भारत की अर्थव्यवस्था में जो खेती का हिस्सा है उसका खुद का एक बड़ा हिस्सा आज भी बारिश पर निर्भर है। आज़ादी के सत्तर साल बाद आमतौर पर ऐसा नहीं होना चाहिए कि किसान को आसमान की ओर टकटकी लगाकर देखना पड़े कि अगर बादल आए हैं पानी से भरे हुए और बरस गए, ये सब हुआ तो ही उसकी फसल आएगी, ऐसा नहीं होना चाहिए था। जहां तक संभव है सिंचाई के साधन मौजूद होने चाहिए थे, ताकि किसान को कम से कम ये तो रहे कि पानी की कमी की वजह से, सिंचाई के साधनों के अभाव की वजह से उसकी खेती को नुकसान नहीं पहुंचेगा। उस चीज के लिए इन्वेस्टमेंट चाहिए होता है। ये हो गई हो गया तीसरा बिंदु। चौथी बात कि खेती, देखिए खेती अपने आप में कितनी कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, बिंदु के बाद बिंदु है। चौथा बिंदु क्या है कि महज सिंचाई तक से ही काम पूरा नहीं हो जाता है। एक बार आपकी फसलें खेतों में लहलहाने लगी, उसके बाद उसकी मार्केटिंग और उस प्रोड्यूस को कहाँ रखना है, ये दोनों बातें भी तय करती हैं कि किसान वर्ग जो है वो कितना उन्नत होगा, कितने कितनी आय कमा पाएगा और सामाजिक के क्रम में कितना ऊपर बढ़ पाएगा। तो cold storage facilities, marketing facility, जो बेहतर उत्पाद है उसको बेहतर मार्केट मिल सके, प्रोसेसिंग फैसिलिटीज कि अगर किसान चाहता है कि उसका आलू जो है जो दस रुपए किलो, पाँच रुपए किलो बिकता है, वो कैसे बीस रुपए का सौ ग्राम वाले चिप्स में कन्वर्ट हो जाए, वो टमाटर जो अमूमन सड़ जाता है वो कैसे जैम या टोमेटो केचप में बदल जाए, जिसकी मार्केट वैल्यू भी ज़्यादा है, जिसकी शेल्फ वैल्यू भी ज़्यादा है। टमाटर आपका कुछ ही हफ्तों में ख़राब होने लगेगा, लेकिन इन चीज़ों की वैल्यू प्रोसेस होने के बाद इनकी जो शेल्फ लाइफ है वो बढ़ जाती है। तो चौथा बिंदु हमने क्या देखा, मार्केटिंग और प्रोसेसिंग, इन चीज़ों पर भी ध्यान ध्यान देना पड़ेगा। और पांचवा बिंदु तीसरे और चौथे बिंदु से जुड़ा हुआ ही है कि किसान के खेत में उत्पाद के आने के बाद उसके मार्केट तक पहुंचने का और दुनिया भर के मार्केट तक पहुंचने का इंतजाम भी आपको इस पूरी पारिस्थितिकी में करना होगा, तभी आप एक कंपैरेटिव एडवांटेज खेती के क्षेत्र में पा सकते हैं। तो पांच बिंदुओं की हमने चर्चा की। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं रिसर्च एंड डेवलपमेंट की। हमने जो पांच बिंदु चर्चा किए थे उनमें से एक था रिसर्च एंड डेवलपमेंट, आगे का संपादकीय उस रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर ही है। तो अगर प्रश्न फोकस करता है, जीएस पेपर थ्री में मान लीजिए अर्थव्यवस्था से जुड़ा कोई प्रश्न आता है, खेती से जुड़ा कोई प्रश्न आता है, तो उन पांच बिंदुओं पे अगर आपका काम चल रहा है वो पांच बिंदु काफी हैं। लेकिन अगर प्रश्न फोकस्ड है खेती पर तो फिर एग्रीकल्चरल में, एग्रीकल्चर के क्षेत्र में रिसर्च एंड डेवलपमेंट का क्या योगदान है, उसके लिए आप आगे के बिंदुओं को भी ध्यान रख सकते हैं कि अगर आप रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर फोकस करते हैं तो आपकी जो तमाम तकनीकें हैं वो अधिक उन्नत होती हैं। अधिक उन्नत होती है तो खेतों की उत्पादकता बढ़ती है, अलग-अलग स्तरों पर बढ़ती है, बीजों के लेवल पर बढ़ती है, जिस तकनीक का इस्तेमाल किया जा रहा है फसल बोने के लिए, उसको काटने के लिए, उसको स्टोर करने के लिए, इसमें से हर एक चरण पर जब उत्पादकता बढ़ती है तो पूरी पारिस्थितिकी में एक बड़ा परिवर्तन आता है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आप शीर्ष देशों में आ सकते हैं जिनकी उत्पादकता प्रति हेक्टेयर बहुत अधिक है। अभी हमारी एफिशिएंसी काफी देशों से बहुत कम है, हमें उसको बढ़ाने पर काम देना, काम करना है। तो वो काम मिरेकल सीड्स के स्तर पर भी होता है। जरूरी नहीं है कि वो बीज आप ही के खेत, आप ही के देश में, आपकी प्रयोगशालाओं में खोजे गए हों, वो दुनिया के किन्हीं भी प्रयोगशालाओं में खोजे गए हों, लेकिन आपको अपने देश के अनुसार उन सीड्स को अडेप्ट करना होगा, उसमें तकनीक में बदलाव करना होगा। जैसा कि ग्रीन रेवोल्यूशन के दौरान देखा भी गया। हम जानते हैं साठ के दशक में भारत ने पाया, लाल बहादुर शास्त्री साहब ने पाया और बाद में इंदिरा गांधी साहिबा ने, कि देश जब तक खेती के मामले में आत्मनिर्भर नहीं है, तमाम विदेशी राष्ट्र उसको आंख दिखाने लगते हैं किसी भी अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे पर। तो इन दोनों यशस्वी प्रधानमंत्रियों ने क्या तय किया कि देश को इन क्षेत्रों में Atmanirbharta की आवश्यकता है, और तमाम लोगों की सहायता से, जिसमें एम एस स्वामीनाथन जैसे लोग शीर्ष पर शामिल हैं, तमाम लोग, नॉर्मन बॉरलॉग जैसे लोग, उनकी मदद से भारत में विश्व की बेस्ट तकनीकों को लाकर, और सीधे लगा नहीं दिया गया, उनको भारत के हिसाब से ढाला गया, और उसके बाद भारत में हरित क्रांति हुई जिसने भारत को लगभग आत्मनिर्भर बना दिया खाद्यान्न के क्षेत्र में, जिसके जिसके कई जियोपॉलिटिकल आयाम भी देखने को मिले। उन्नीस सौ इकहत्तर का युद्ध जब हम लड़ रहे थे तो हमें यह डर नहीं था कि अमेरिका से चली हुई जले हुए जहाज में हमारा गेहूं और चावल हम तक पहुंचेगा तो नहीं, कहीं ऐसा ना हो कि अमेरिका क्योंकि हमसे गुस्सा हो जाए तो हमारे लिए आने वाले अनाज को वो वापस मोड़ ले। एक समय हालात ऐसे भी हुआ करते थे। तो पहली बात, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में दुनिया भर में जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट हो रही है उसको अपने देश के हिसाब से बदलना। उसके अलावा आप, आप अपनी जीडीपी का कितना खर्चा कर रहे हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण पैमाना है। कम से कम एक प्रतिशत ये आंकड़ा है जो तमाम रिसर्चर्स ने माना है, कम से कम अपने एग्रीकल्चरल बजट का एक प्रतिशत आपको इस रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर खर्च करना चाहिए। यानी कि जो यूनियन गवर्नमेंट और राज्य सरकारें मिलकर करती हैं वो अभी जो है वो दशमलव छह प्रतिशत है। हमने इसको पहले भी जिक्र किया, लगभग इसमें बराबर बराबर योगदान केंद्र का और राज्य सरकारों का है।
तो इस योगदान को बढ़ाकर एक प्रतिशत करना बहुत मुश्किल नहीं होना चाहिए। तो दूसरी बात भी हमने देख ली, दुनिया की तकनीक उसको भारत में लाना है। दूसरी बात, आपके रिसर्च एंड डेवलपमेंट के बजट को बढ़ाना है। तीसरी बात कि भारत ने कई मामलों में बहुत बेहतर काम किया है, अधिकतर खाद्यान्न में हम बहुत सुरक्षा वाली स्टेज में भी हैं, लेकिन कई हाई वैल्यू प्रोडक्ट्स में, उदाहरण के तौर पर जो खाद्य तेल आता है, एडिबल ऑयल जो आता है, तमाम तरह के रिफाइंड ऑयल हैं, ये जो तेल हैं, इनको हम आज भी अधिकतर इंपोर्ट करते हैं। अलग अलग सालों में ये आंकड़ा 55 से 60 प्रतिशत तक की परसेंटेज में हम इंपोर्ट करते हैं, यानी कि लगभग 35 से 40 प्रतिशत या 40 से 45 प्रतिशत ही हम अपने देश में खुद उगा पाते हैं। भारत जैसे देश में, जो कि कृषि प्रधान देश है, ये थोड़ा सा एक शर्म का विषय होना चाहिए और हम अपने आप में दुनिया में खुद इन चीज़ों का निर्यात कर सकते हैं, हम एक्सपोर्टर हो सकते हैं और ये हाई वैल्यू प्रोडक्ट्स हैं। तो इस पर हमें ध्यान फोकस करने की ज़रूरत है। तो हमने फिर से पहली चीज़ हमने क्या देखी कि दुनिया की बेस्ट तकनीक को अपने यहाँ लाना है। दूसरी चीज़ हमने देखी रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे बजट बढ़ाना है। तीसरी चीज़ क्या देखी, सर्टेन प्रोडक्ट्स जिनको हम आज भी आयात कर रहे हैं, बल्कि बहुत ज़्यादा आयात कर रहे हैं, उसमें हमें खुद ना सिर्फ सेल्फ सफिशिएंट होना है, बल्कि क्योंकि वो हाई वैल्यू उच्च दाम वाले प्रोडक्ट हैं, तो हमें दुनिया के लिए उसका एक्सपोर्टर भी बनना है। ये तीसरा बिंदु हो गया। अब इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 ने कहा था कि जो आर एंड डी पे, रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे जो आप खर्चा करते हैं, उसका सीधा लिंक है कि या एग्रीकल्चर का विकास में कितना योगदान होता है, या एग्रीकल्चर का विकास कितना तेजी से होता है। गुलाटी साहब और खन्ना साहिबा कहती हैं कि प्रत्येक रुपी जो स्पेंड किया जाता है, आमतौर पे ऐसे जोड़ा कि अगर आपने एक रुपए रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे खर्चा किया तो वो ग्यारह रुपए ग्यारह रुपए बीस पैसे का फायदा करता है खेती को। तो आपका एक रुपए मल्टीप्लाई होके किसानों के लिए, कंज्यूमर्स के लिए, तमाम लोगों के लिए ग्यारह रुपए का फायदा बन जाता है। वहीं इसकी अगर हम तुलना करें कि जब हम सब्सिडी देते हैं, उदाहरण के तौर पे फर्टिलाइजर सब्सिडी, तो सरकार जब एक रुपए खर्चा करती है तो लोगों को असल फायदा अट्ठासी पैसे का ही होता है। तो एक बड़ा अंतर है, हजार प्रतिशत के आसपास का अंतर है इन दोनों फायदों में। तो सरकारों को जब वो पॉपुलिस्ट सरकारें हो रही होती हैं, जब वो लोक लुभावन नीतियां बना रही होती हैं, तो लोक लुभावन नीतियां बनाते समय इस बात पर वोट मांगने का चलन नहीं है कि हमने रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे इतना खर्चा किया। चलन किस बात का है कि इतने लोन माफी की गई या इतनी सब्सिडी दी गई। तो संपादकीय क्या कहता है कि पॉलिटिकल विल भी दर्शानी होगी कि आपको खर्चे का एक बड़ा हिस्सा रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर ध्यान देना होगा, क्योंकि उसके फायदे अंततः खेती के लिए बहुत अधिक हैं। और जैसा कि हमने पहली फिगर से देखा, अभी के समय में रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे खर्चा जो है वो बहुत कम है।
और हाल के अगर यूनियन बजट को भी देखें तो उसमें भी अधिकतर खर्चा जो है एग्रीकल्चरल सेक्टर में वो सेफ्टी नेट और सब्सिडी पर ही किया गया है। रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे वो खर्चा बहुत कम है। संपादकीय कहता है कि इस कम खर्चे के साथ हम विश्व वैश्विक स्तर पर, ग्लोबल लेवल पर कॉम्पिटिटिव नहीं हो सकते हैं। इस बात को हमें ध्यान रखना होगा। तो फिर बात केवल सरकारों की ही क्यों हो, बात अब प्राइवेट सेक्टर की होने लगी है। इस संपादकीय में संपादकीय कहता है कि क्यों ना हम प्राइवेट सेक्टर से ये उम्मीद रखें कि वो भी इस फील्ड में बेहतर निवेश करे। किस फील्ड में? एग्रीकल्चर के रिसर्च एंड डेवलपमेंट फील्ड में, क्योंकि जिस प्रकार का माहौल देश की राजनीति में है, जहाँ पे लोक लुभावन राजनीति की जगह अलग है या ज़्यादा है, वो समस्या प्राइवेट सेक्टर के सामने नहीं है। तो प्राइवेट सेक्टर जिसमें तमाम कंपनियों का नाम लिया गया है, Bayer, Marico, Jain irrigation, Mahindra and Mahindra, ऐसी कंपनियों से उम्मीद है कि वो तमाम रिसर्च एंड डेवलपमेंट प्रोग्राम्स पर ज़्यादा खर्चा करेंगी। और अच्छी बात यह है कि भारत आधारित कंपनियां अगर इसमें निवेश करती हैं तो उनके सामने तो लक्ष्य स्पष्ट है कि उस तकनीक का फायदा भारत में ही होना चाहिए। उनको उस टेक्नोलॉजी के पेटेंट से पैसा नहीं कमाना है दुनिया के अलग देशों में, उनको उस टेक्नोलॉजी से होने वाले फायदे से पैसा कमाना है। क्योंकि ये बात स्पष्ट है तो भारत की तमाम जो समस्याएं हैं, मौसम में आ रहे बदलाव हैं, जल का घटता हुआ स्तर है, उसके हिसाब से तकनीकें डेवलप होंगी। तो एक और जिस प्रकार से मौसमी बदलाव आ रहे हैं, दूसरे बदलाव आ रहे हैं, उसके लिए भी देश का एग्रीकल्चर तैयार होगा, दूसरी ओर रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे निवेश बढ़ेगा। तो ये दोनों चीज़ें फायदेमंद हो सकती हैं अगर प्राइवेट सेक्टर अपना निवेश बढ़ाता है। इसके अलावा एक और चीज़ ये है कि प्राइवेट सेक्टर जिस तरह से मार्केटिंग कर सकता है अपने प्रोडक्ट्स की, वो भी काफ़ी अलग है। तो वो सबको अपने प्रोडक्ट्स बेच सकता है। वो न्यूट्रिएंट रिच फूड अगर बनाता है तो वो तमाम वर्गों को अलग तरह की पैकेजिंग में बेच सकता है। अगेन उससे देश के सामने जो तमाम तरह के न्यूट्रिएंट पैरामीटर्स पर हम पिछड़ते हैं, वहां पर हम आगे आ सकते हैं। विटामिन ए रिच चावल की बात हम जानते हैं, गोल्डन राइस की बात हम जानते हैं। इस तरह के तमाम और प्रोडक्ट्स भी लाए जा सकते हैं जिस एक ही फसल में तमाम न्यूट्रिएंट्स एडेड हों। तो इस तरह की चीज़ भी प्राइवेट सेक्टर से उम्मीद की जा सकती है। तो ऐसे में संपादकीय अंत की ओर बढ़ते हुए कहता है कि हमें ध्यान रखना है कि भारत का जो एग्रीकल्चरल सेक्टर है उसमें निवेश इस तरह से हो कि हम कम से कम निवेश करके अधिक से अधिक फायदा उठा सकें। हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि इन फायदों द्वारा हम देश में जो भुखमरी और माल न्यूट्रिशन की समस्या है उससे निजात पा सकें, क्लाइमेट चेंज के जो तमाम बदलाव आ रहे हैं हम उससे निजात पा सकें, और हमारे जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं, मिट्टी है, पानी का घटता स्तर है, इन समस्याओं से जूझने के लिए भी पहले से तैयार हो सकें। हमारा पूरा फोकस इस पे होना चाहिए। इसके लिए अभी के समय का जो बजटरी एलोकेशन है इसकी दिशा को ठीक करने की ज़रूरत है और इसकी क्वांटिटी को भी थोड़ा बढ़ाने की ज़रूरत है, ताकि हमारा ज़्यादा से ज़्यादा रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे खर्चा हो और भारतीय कृषि की जो का जो असल पोटेंशियल है उस पोटेंशियल को भारतीय खेती अचीव कर सके। तो ये था आज का संपादकीय। तमाम बिंदुओं पर हमने चर्चा की। कोई बिंदु अगर आपसे मिस हुआ है आप उसको दोहरा सकते हैं। मिलते हैं कल एक नए संपादकीय के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।